प्यारे बच्चों, आज के इस क्लास में हम सूक्ष्म जीवों के मुख्य समूहों के बारे में अध्ययन करेंगे, यानी कि इसके मेन ग्रुप कौन कौन से हैं जिनको हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म के अंतर्गत वर्गीकृत करते हैं। जैसे कि सबसे पहले आता है जीवाणु, बैक्टीरिया। बैक्टीरिया जो होते हैं वो एक प्रकार के वास्तविक प्रोकैरियोटिक जीव होते हैं और मोनेरा किंगडम के अंतर्गत इनको वर्गीकृत किया जाता है। जीवाणुओं को मोनेरा किंगडम के अंतर्गत इनको वर्गीकृत किया जाता है। वास्तविक प्रोकैरियोटिक होते हैं। इसके साथ कुछ किस किस प्रकार के जीव हैं जो कि जीवाणु में रखे जाते हैं, जैसे कि you bacteria, Archie bacteria, नील हरित जीवाणु जिनको हम साइनोबैक्टीरिया कहते हैं, माइकोप्लाज्मा, रिकेट्सी और क्लेमाइडी, ये सभी के सभी जीवाणु होते हैं। ये प्रोकैरियोटिक ऐसे हैं जो कि साधारणतः फिजन के द्वारा जनन करते हैं और स्थलीय और जलीय पर्यावरण में पाए जाते हैं। ओमनी प्रेजेंट होते हैं, वो स्थलीय या जलीय सभी प्रकार के वातावरण में ये पाए जाते हैं। साथ ही साथ इनमें पोषण के लिए अनेक प्रकार की विभिन्न विधियाँ पाई जाती हैं और उन विधियों से पोषण प्राप्त करके ये वृद्धि करते हैं। आर्की बैक्टीरिया, ये जीवाणुओं का महत्वपूर्ण समूह है। आर्की बैक्टीरिया ये एक प्रकार के प्रिमिटिव ग्रुप होते हैं बैक्टीरिया के, जिनको हम ओल्डेस्ट या लिविंग फॉसिल्स माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी कहते हैं। इनकी बात यह है कि ये you bacteria से कुछ गुणों में भिन्न होते हैं, जैसे कि इनकी जो कोशिका भित्ति होती है उस कोशिका भित्ति में म्यूरामिक एसिड और पेप्टिडोग्लाइकेन नहीं पाया जाता है, जबकि जो you bacteria होते हैं उनकी कोशिका भित्ति में म्यूरामिक एसिड और पेप्टिडोग्लाइकेन पाया जाता है। इनके राइबोसोम और क्लोरामफेनिकॉल के प्रति इनसेंसिटिव होते हैं, जबकि you bacteria में पाए जाने वाले राइबोसोम होते हैं वो सेंसिटिव होते हैं। इसके अलावा आर्की बैक्टीरिया की जो कोशिका झिल्ली होती है वो ग्लिसरो हाइड्रोकार्बन ग्लिसरॉल श्रृंखला की एक स्तरीय मोनोलेयर सिंगल लेयर की बनी हुई होती है। इसके अलावा आर्की बैक्टीरिया जो रहते हैं वो एक्सट्रीम कंडीशन वाले जो पर्यावरण कारक होते हैं, जैसे गर्म या गंधक के स्रोत, साल्ट कॉन्सेंट्रेशन बहुत अधिक होती है, यानी कि एक्सट्रीम कंडीशन वाले जो क्षेत्र होते हैं वहाँ पर ये पाए जाते हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा उच्च तापमान वाले स्थानों पर भी पाए जाते हैं, सूखे स्थानों पर भी पाए जाते हैं, गंधक की मात्रा जहाँ होती है या एसिड की मात्रा जहाँ होती है वहाँ पर भी ये बहुतायत से पाए जाते हैं। सॉल्ट की कंसंट्रेशन ज़्यादा अधिक होती है उसको भी ये टॉलरेंट कर लेते हैं। तो उनमें टॉलरेंस की कुछ पावर पाई जाती है, उसका कुछ एक कारण होता है कि इनकी जो कोशिका भित्ति होती है उस कोशिका भित्ति में जो लिपिड पाई जाती है उस लिपिड में फाइटिनाइल साइड ग्रुप पाया जाता है। ये जो फाइटिनाइल साइड ग्रुप है ये एक प्रकार की ब्रांच लिपिड है और ब्रांच लिपिड जो है ये क्या करती है कि इनकी जो सेल मेम्ब्रेन होती है उसकी फ्लूइडिटी को तो कम कर देती है और इसके अंतर्गत जो टॉलरेंस पावर होती है यानी कि हीट या जो लो पीएच होती है उसके प्रति जो सेंसिटिव पावर होती है उसको टॉलरेंस पावर को बढ़ाने का कार्य करती है। तो ये जो लिपिड है फाइटिनाइल साइड ग्रुप चैन, ये इसमें इनको सर्वाइव करने के लिए इनकी जो सेल मेम्ब्रेन होती है उसको मजबूती प्रदान करती है, यानी कि जो फ्लूइडिटी होती है उसको तो घटा देती है और अन्य जैसे कि हीट और जो पीएच है उसके प्रति टॉलरेंस पावर को बढ़ाने का काम करती है। रिकेट्सियाई, क्लेमाइडी, माइकोप्लाज्मा भी प्रोकैरियोटिक जीव होते हैं और ये के सारे जो प्रोकैरियोटिक जीव हैं यानी कि क्लेमाइडी, रिकेट्सियाई, माइकोप्लाज्मा, ये यूकैरियोट्स में पाए जाने वाले जीवों में जो सेल होती है उसके इंट्रासेलुलर परजीवी पैरासाइट होते हैं। माइकोप्लाज्मा, माइकोप्लाज्मा सबसे सूक्ष्म जीव होते हैं जिन्हें जीवित कोशिकाओं के बाहर भी कल्टीवेट किया जा सकता है। नील हरित शैवाल या साइनोबैक्टीरिया, ये भी एक प्रकार के प्रारूपिक प्रोकैरियोटिक जीव होते हैं। ये फोटोसिंथेसिस करते हैं और फोटोसिंथेसिस के दौरान ऑक्सीजन को ये बाहर निकालते हैं। इनमें अन्य शैवालों की भांति क्लोरोफिल ए फोटोसिंथेटिक पिगमेंट भी पाया जाता है। ये समुद्रों में संभवतः मुख्य प्राथमिक उत्पादक होते हैं। ये नाइट्रोजन स्थिरीकरण भी करते हैं और स्थिरीकरण करके नाइट्रोजन की उत्पादक मात्रा को बढ़ाते हैं, जिससे मृदा की उर्वरता बढ़ती है। मिक्सोबैक्टीरिया, मिक्सोबैक्टीरिया यानी फ्रूटिंग जो बैक्टीरिया होते हैं उनको मिक्सोबैक्टीरिया कहते हैं। ये अवपंक कवकों की भांति विशेषतः बहुकोशिकीय जीव होते हैं, यानी कि मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं और फ्रूटिंग बैक्टीरिया कहते हैं, क्योंकि एक तरीके से इनमें स्पोर जैसी संरचना, फ्रूटिंग जैसी संरचना इनमें बनती है, इसलिए इनको मिक्सोबैक्टीरिया कहते हैं। ये भी जीवाणु का एक हिस्सा है।
एक्टिनोमाइसिटीज, ये अधिकांशतः जो माइकोशियल प्रकार के जीव होते हैं, फिलामेंटस जैसे होते हैं ना, फंगस फिलामेंटस होते हैं, इसी प्रकार के ये फिलामेंटस जीवाणु हैं। ये ग्राम पॉजिटिव प्रोकैरियोटिक होते हैं, जो कि फिलामेंट तंतु में जीवाणुओं का सबसे बड़ा समूह है। इन्हें मृदा में से सरलता से पृथक आइसोलेट किया जा सकता है। अगर हमें एक्टिनोमाइसिटीज को आइसोलेट करना है तो सॉइल सैंपल लीजिए और उसमें से हम कई सारे एक्टिनोमाइसिटीज को आइसोलेट कर सकते हैं। इनमें से अधिकांश एंटीबायोटिक पदार्थ उत्पन्न करते हैं, जैसे कि स्ट्रेप्टोमाइसिस एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्पीसीज है ये। ये स्ट्रेप्टोमाइसिस बहुत ही महत्वपूर्ण स्पीसीज है जिससे अनेक प्रकार की एंटीबायोटिक स्ट्रेप्टोमाइसिन, टेट्रासाइक्लिन, क्लोरैम्फेनिकॉल, बहुत सारी एंटीबायोटिक्स हैं जिनका ये सिंथेसिस करती है। इनकी कोशिका भित्ति में पेप्टिडोग्लाइकेन उपस्थित होता है। अब आता है प्रोटोजोआ। प्रोटोजोआ भी सूक्ष्म जीवों के अंतर्गत रखे गए हैं, लेकिन वो किस प्रकार के होते हैं देखिए। ये सामान्यतः यूनिसेलुलर होते हैं और यूकैरियोटिक जीव होते हैं। प्रोकैरियोटिक नहीं है, यूकैरियोटिक जीव है। यूकैरियोटिक जीव हैं। सूक्ष्म जीव विज्ञानियों के अनुसार प्रोटोजोआ एक कोशिकीय, अप्रकाश संश्लेषी और यूकैरियोटिक जीव होते हैं। ये फैगोसाइटोसिस की मेथड के द्वारा भोजन प्राप्त करते हैं और इनमें कोशिका भित्ति भी नहीं पाई जाती। Cell membrane sorry cell wall का अभाव होता है। ये गति भी करते हैं। इस इनके अतिरिक्त भी इनमें कुछ विशेष प्रकार के गुण भी पाए जाते हैं, जैसे ये जो होते हैं प्रोटोजोन्स, उनमें गति पाई जाती है। गति भी किस किस प्रकार की है? तीन प्रकार की होती है। पहली अमीबॉइड, अमीबीय गति। ये अमीबा और इसी प्रकार के जो जीव होते हैं उनमें पाई जाने वाली गति है। फ्लैजिलर मूवमेंट यानी कसाविका के द्वारा प्रोटोजोआ में गमन होता है, फ्लैजिला के द्वारा। सीलियरी, सीलियरी यानी कि पक्ष्माभी गति पैरामीशियम के अंतर्गत पाई जाती है। पोषण, इनमें जो पोषण करने की जो विधि है उसको हम फैगोसाइटोसिस कहते हैं। फैगोसाइटोसिस मेथड के द्वारा ये पोषण करते हैं। इनमें जो सेल वॉल होती है वो एब्सेंट होती है। जीवन चक्र शैवाल एवं कवक से कम जटिल होता है, केवल प्लाज्मोडियम जैसे रूपों को छोड़कर। प्लाज्मोडियम में थोड़ा डिफिकल्ट होता है, लेकिन अन्य जो है प्रोटोजोन्स उनमें शैवाल और कवक की तुलना में कम जटिल होता है। एकल कोशिकाओं में पर्याप्त विशेष लक्षण जैसे कि पैरामाइशियम में होता है, उनमें दो प्रकार के न्यूक्लियस पाए जाते हैं, तो इसका एक विशिष्ट लक्षण है।
नेक्स्ट ग्रुप आता है शैवाल। शैवालों को भी कुछ ऐसे शैवाल हैं जिनको भी हम सूक्ष्म जीवों के अंतर्गत वर्गीकृत करते हैं। शैवाल जो हैं वो पिगमेंटेड यूकैरियोटिक जीव हैं जो कि माइक्रोस्कोप इसको माइक्रोस्कोप फॉर्म में पर्याप्त बड़े आकार के होते हैं और केवल केल्प केल्प जैसे दिखाई देते हैं। इनके अलावा भी इनमें कुछ विशेष प्रकार के लक्षण पाए जाते हैं, जैसे ये सभी फोटोसिंथेसिस करते हैं, chlorophyll A photo synthetic photo pigment पाया जाता है। सेल वॉल होती है उसमें सेलुलोज, पैक्टिन, जाइलिन और पॉलीसेकेराइड की बनी हुई होती है। कुछ रेड एल्गी की जो भित्ति होती है उनमें एगार जेल पाया जाता है। कई प्रकार के मॉर्फोलॉजिकल टाइप्स पाए जाते हैं। कुछ जो शैवाल होते हैं वो मोटाइल भी होते हैं, जो फ्लैजेला की सहायता से गति करते हैं। इनमें लैंगिक और अलैंगिक दोनों विधियों के द्वारा जनन होता है। फंजाई फंजाई भी एक प्रकार के यूकैरियोटिक जीव हैं, फिलामेंटस होते हैं और इनको भी सूक्ष्म जीवों के अंतर्गत वर्गीकृत किया जाता है। इनमें कुछ विशेष प्रकार के लक्षण पाए जाते हैं, जैसे कि ये हेटेरोट्रॉफिक होते हैं। ये हेटेरोट्रॉफिक यूकैरियोटिक सूक्ष्म जीव हैं जो अपना भोजन घुलनशील रूप में अवशोषण के द्वारा प्राप्त करते हैं। इनमें पॉलीसैकेराइड युक्त कोश भित्ति में काइटिन के माइक्रोफाइब्रिल्स पाए जाते हैं। मोटाइल स्टेज सामान्यतः एब्सेंट होती है। इनमें संरचनात्मक दृष्टि से हाइफा पाए जाते हैं और हाइफा मिलकर के माइसीलियम बनाते हैं। इसके अलावा जो माइसीलियम होते हैं वो सेप्टेट होते हैं या सीनोसाइटिक होते हैं। अलैंगिक जनन कई प्रकार के बीजाणुओं के द्वारा होता है। लैंगिक बीजाणु बनते हैं। जीवन चक्र साधारण से जटिल होता है। ये हो गए आपके कवकों के कुछ मुख्य लक्षण। अब आता है वायरसों के लक्षण। वायरस क्या होते हैं? ये एक प्रकार के एसेलुलर जीव होते हैं, इन्फेक्शियस एजेंट होते हैं। इसके अलावा इनमें कोशिकाओं का पूर्णतः अभाव होता है, केवल जेनेटिक मटेरियल या तो डीएनए या आरएनए पाया जाता है। डीएनए या आरएनए प्रोटीन के एनवलप या कोट के द्वारा घिरे हुआ होता है और इनको रिप्रोडक्शन करने के लिए केवल और केवल जीवित कोशिकाएं चाहिए।